जैराम जी की दोस्तों, आपका दिन सुब हो मंगल मैं हो फ्रभू से यही कामना है सभी बढ़ों के चड़ों में प्रणाम और छोटों को धीर सारा प्यार जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं अपने इस चैनल पर विशेश प्रकार के महरत बताता हूँ आपको समय समय पर विशेश प्रकार की जानकारिया देता हूँ आज फिर उसी विशे के साथ मैं अपस्तित वाऊं और आज की हमारी जानकारी का विशे है मुंडन तो आज हम बात करेंगे कि 2021 में किस समय मुंडन किया जाए जिससे हमें अतिला प्राप्त हो एक बात का विशेश ध्यान रखें कि कई लोग विशेश महरत जानने के लिए मेरे पास फोन करते हैं उनका स्वागत है, वो मेरे पास phone करके, कोई भी विशेस महुरत किसी बारे में भी अगर जानना चाहते हैं, तो जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, मेरा नंबर आप सभी जानते हैं, और जो नहीं जानते वो भी note कर सकते हैं, 8383806890, नंबर ध्यान से एक बार फिल से सुने, 838 8383806890, यह हमारा contact नंबर है संस्तान का, अब बात करते हैं मुंडन महुरत के लिए, जो जातक लगातार मुझसे जोड़ा रहना चाहते हैं, या जग लगातार अपने भविशे, कुंडली या हाथ वगरा के बारे में जानकारी हाशिल करना चाहते हैं, वो किर्पया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक हमारी जानकारी को लोगों तक पहुँचाएं, आज इसी विशे पर बात करते हैं और आगे विशे को बढ़ाते हैं मुंडन संस्कार, 2021 में मुंडन संस्कार जन्वरी महीने में नहीं है, फरवरी महा में मुंडन संस्कार के 32 परवरी, 24 परवरी और 25 परवरी इसके अलावा मार्च महा में जो मुंडन संसकार के आपके महरत हैं वो हैं 3 मार्च, 10, 11, 24, 29 और 31 तारीक इसके बाद बात करें अप्रेल महा की तो आपके जो अतिसुब महरत हैं अप्रेल महा में वो हैं दिन्नांग 7, 19, 26 और 29 मैं महा में मुंडन संसकार के जो आपके महरत हैं वो हैं दिन्नांग 3, 5, 6, 14, 17, 24 और 27 जून महा में अगर आप मुंडन संसकार करवाना चाहते हैं 2021 में तो उसके अतिसुब महरत हैं दिन्नांग 21, 24 और 28 जूनाइ महा में अगर आप मुंडन संसकार करना चाहते हैं तो उसके अतिसुब महरत हैं सिर्फ एक ही महरत जूनाइ महा में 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 अच्छा प्रतित हो रहा है और वो है 7 जूनाइ वर्ष के बाद के महिनों में मुझे कोई सुब महरत मुंडन संसकार का नहीं मिल रहा है अगर आप कोई विसेश महरत या कोई विसेश जानकारी मुझसे प्राप्त करना चाहते हैं तो कृप्या हमसे संपर्क करें आपका स्वागत हैं इसे के साथ आपसे विदाद लेता हूँ जैराम जी की जैशिर्या